हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो कुमकुम किचिन आप में से जो लोग नए है मेरे चैनल पर वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बैल भी दबा दीजिए इससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हो मैंगो आइस क्रीम जिसको कि हम मिक्सर में बनाएंगे बहुत ही कम इंक्रीटियंट्स है जो कि घर पर एविलेबल होते हैं और बहुत ही आसान विदी से आप इसको घर पर बनाकर त्यार कर सकते हैं बिलकुल मार्केट जैसी क्रीमी इनको पहले दोग कर हम अच्छे से इनका छिलका निकाल लेंगे तो आप पहले इनका छिलका निकाल लीजे और हमें इसका पल्प चाहिए तो मैं छिलका निकालकर इसको तुकडों में काट लूँगी तो देखिए यहां पर मैंने इसको तुकडों में काट लिया है अब हम यहां पर मैंने लिए लगभग 100 ग्राम चीनी और चीनी को हमें पहले पीस कर पाउडर बनाकर तयार कर लेना है तो देखिए यहां मैंने चीनी का पाउडर बनाकर तयार कर लिया है अब इसमें हम कटे हुए आम के जो तुकड़े हैं उनको डाल देंगे यदि आपका आम के यूज करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चमच यहां मैंने लिया है मिल क पाउडर इससे बहुत इचा फलेवर हमारी आईस क्रीम को मिलता है, और अब हम इसे मिक्सर में अच्छे से चला लें जब तक कि सभी चीजे आपस में अच्छे से मिलना जाए. तो देखिए, बहुती स्मूद आइस क्रीम क्रीम वնमारी बनेगी. और इसमें इसनफ तरीकी बॉखस में डाल दिया है और इसे उपर से अच्छे से फैला लेंगे जिससे कि यह सभी तरफ से एक समान हो जाए और इसे हम थोड़ासा 23-24 गंटे में बहुत ही बड़ी अ करिके दिखाती हूं निकालकर देखिए पहुत जादा यह नहीं है बहुत यह अच्छा क्रीमि टेक्चर का आया है और खाने में भी बहुत टेस्टी और क्रीमी लगेगी तो देखिए कितना आछे टेक्चर हमारी आइसक्रेम काती है तो आप इसी तरीकिसे से घर पर बना कर तयार कर सकते हैं बहुत ही आसानी से मिक्सर में यह बन कर तयार हो जाएगी और यदि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा अपने फैमली फ्रेंड्स और सोशल मीडिया पर शेयर करना ना भूले क कॉमेंट्स करके बताएगा आपको मेरी यह रैसिपी कैसी लगी और आपने इसे घर पर ट्राय किया आपको इसका फ्लेवर कैसा लगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले विट नोटिशिकेशन बेल तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नही रैसिपी के साथ अब तक लिबाबाइ